हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे घर में रखे कच्चे आलू और सूजी का इतना टेस्टी नाश्ता जो बाज़ार के समोसे और कचौड़ी खाना भूल जाएँगे। ये बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। अगर ये नाश्ता को अगर एक बार बना लिए तो घर में सभी इसे बार बार बनाने का जिद करेंगे क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। तो आप भी ये नाश्ता की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। ऊपर से एकदम Crispy, अंदर से एकदम ये सॉफ्ट है, बहुत ही लाजवाब nasta recipe है। तो चलिए नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। उसके लिए मैं यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के कच्चे आलू ले लिए, इसे छील के हम पानी में डिप कर दिए ताकि आलू जो है ये काले नहीं पड़े। अब हम बारीक वाली ग्रेटर से आलू को ग्रेट कर लेंगे ताकि हमें पतले पतले से लच्छे मिल सके। इसी तरीके से हम दोनों आलू को कद्दूकस करके रेडी कर लेंगे। तो इसमें खूब सारा स्टार्च है तो इसे हम दो से तीन पानी से अच्छे से वॉश कर देंगे। पानी से वॉश करने के बाद इसे पानी में ही छोड़ देंगे ताकि आलू काले नहीं पड़े। तो आलू को हम अच्छे से वॉश कर लिए हैं, देख सकते हैं। चलिए नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ा दी है, इसमें एक छोटी चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल गर्म होते ही आधी छोटी चम्मच हम राई डाल देंगे और आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे और गैस का फ्लेम लो रखेंगे। इसी के साथ एक छोटी चम्मच सफ़ेद तिल डाल देंगे। इससे नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रंची बनती है। आप चाहे तो सफ़ेद तिल को स्किप भी कर सकते हैं और इस लो फ्लेम पे हम इसे थोड़ा सा चटकने तक इसे पका लेंगे। तो देखिए ये अच्छे से चटक गया है, देख सकते हैं। तो इसमें हम दो से तीन हरी मिर्च डालेंगे, तीखा आप अपने ज़रूरत के हिसाब से डालें। एक छोटे साइज़ की प्याज डाल देंगे। अब इसे हम मिक्स कर देंगे। तो प्याज को ज़्यादा नहीं पकाना, हल्का सा इसे सॉफ्ट रखेंगे और क्रंची रहेगा तो नाश्ते में बहुत ही इसका अच्छा टेस्ट आता है। तो प्याज को हम थोड़ी देर पका लिए हैं, देख सकते हैं। और इसी के साथ आधी छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। आप चाहे तो ताज़ा भी कूट के दे सकते हैं या फिर बारीक काट के भी इसमें डाल सकते हैं जब हरी मिर्च डालें उस टाइम। अभी अदरक लहसुन को भी हम थोड़ी देर पका लिए हैं, देख सकते हैं। तो इसमें अब हम पानी डालेंगे। तो आधा कप सूजी से बना रहे उसके लिए हम एक कप पानी डाल रहे हैं। तो जितना आप सूजी डालें उसका दुगुना इसमें पानी डालें। अब इसमें हम एक उबाल आने तक इसे उबाल लेंगे। तो गैस का फ्लेम थोड़ा तेज़ कर दिया, इसमें टेस्ट के अनुसार नमक डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे और इसी के साथ मिर्च पाउडर भी डाल देंगे। तो आधी छोटी चम्मच मिर्च पाउडर डालेंगे। तो तीखा आप अपने ज़रूरत के हिसाब से डालें और इसे और ज़्यादा टेस्टी करने के लिए एक छोटी चम्मच हम नींबू का रस डालें, खूब सारी हरी धनिया की पत्ती डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे। ये अच्छे से उबल रहा है, देख सकते हैं। जब ये अच्छे से उबल जाए तो इसमें जो हम आलू जो कद्दूकस कर रखे थे रखे थे उसे पानी से निचोड़ के हम इसमें डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे। तो इसे ज़्यादा पकाना नहीं है, बस इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। और बस कुछ सेकंड के लिए इसे पका लेंगे। कुछ सेकंड के बाद पकाने के बाद इसमें हम सूजी डालेंगे। तो देख सकते हैं एक उबाल आ गया है, देख सकते हैं। अब इसमें हम सूजी डाल देंगे। तो आधा कप सूजी डाल रहे, बारीक वाली सूजी ले ली हूँ, इसे मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से मिक्स करते हुए पका लेंगे। तो सूजी देते ही ये बहुत ही जल्दी गाढ़ी होना शुरू कर देता है क्योंकि सूजी जो है पानी को बहुत ही ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है। इसे डो के फॉर्म में आने तक इसे मिक्स करते हुए हम पका लेंगे। तो देखिए डो के फॉर्म में आना शुरू हो गया, देख सकते हैं।
तो डो के फॉर्म में आने तक इसे अच्छे से हम पका लेंगे। तो इसे मिक्स करते रहे तो देख सकते हैं जब ये एक जगह इकट्ठे होने लगे तो समझ जाइए कि ये जो मिश्रण है ये बन के रेडी हो गया है। अब गैस का फ्लेम ऑफ़ कर देंगे और इसे ढक के हम कुछ सेकंड के लिए रख देंगे ताकि ये थोड़े से सॉफ्ट हो सके और ज़्यादा। अब इसे हम गर्मा गर्म एक बाउल में निकाल लेंगे। इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। जब हाथों से आप इसे टच कर पाए तब इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो थोड़ा सा ठंडा हो गया तो इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगाएँगे ताकि ये हाथों पे चिपके नहीं। सूजी जो होता है ये हाथों पे चिपकता है तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये थोड़ा सा स्मूथ हो सके। इसे मिक्स करने के बाद इसका हम शेप दे देंगे। तो इस तरीके से ये गरम गरम करें, ज़्यादा ठंडा नहीं करें, नहीं तो ये जो सूजी से कोई भी नाश्ता बनाते हैं तो वो फटना शुरू हो जाता है। तो हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगाएँगे। अब इसके हम छोटे छोटे से बॉल्स बना के रेडी कर लेंगे। आप चाहे तो सिलेंडर के शेप में भी बना सकते हैं या फिर चौकोर शेप में भी इसे बना सकते हैं। मैं इसे गोल के शेप में बना रही हूँ। तो इसी तरीके से सारे बॉल्स को बना के रेडी कर ले। तो इससे मैं आसान तरीका बता रही हूँ, हाथों पे ऑयल लगाए ये ले और दोनों हाथों से इस तरीके से रोल कर ले। तो बहुत ही आसानी से ये जो बॉल्स है बन के रेडी हो जाएगा। देख सकते हैं बहुत ही झटपट ये बन गई है। इसी तरीके से सारे बॉल्स को बना के रेडी कर ली हैं, देख सकते हैं। तो चलिए अब इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो देखने में ही कितना ज़्यादा ये डंपिंग लग रहा है। तो मीडियम हॉट ऑयल में इसे फ्राई कर लेंगे। तो ऑयल हम गरम कर ली है, इसमें एक बार में जितनी आ सके उतनी डाल के और इसे हम अलट पलट के अच्छे से इसे फ्राई कर लेंगे। तो देखिए एक बार में जितनी आ सके उतनी डाल देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से अलट पलटते हुए इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो ये ये जो है इसे तीन से चार मिनट में अच्छे से कुक हो जाएगी। तीन से चार मिनट में अच्छे से फ्राई होकर रोटी हो जाएगी। देख सकते हैं थोड़ा सा ब्राउन हो गया है। तो इसी प्रोसेस से इसे अलटते पलटते इसे अच्छे से Crispy होने तक इसे फ्राई कर लेंगे। तो ये जो नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा Crispy लगता है और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो अब इसे हम निकाल लेंगे। देखिए अच्छे से ब्राउन हो गया है। तो अब नाश्ता को सर्व कर लेते हैं। सुपर टेस्टी सुपर यम्मी कच्चे आलू और suji ka nasta बन के रेडी हो गया है। तो मैं इसे टमाटर केचप के साथ सर्व की हूँ। आप चाहे तो ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। आप अपने मनपसंद चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो ये आप ये नाश्ता की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर एक बार बना लिए तो बार बार बनाना पसंद करें, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। घर में सभी को बहुत ही ज़्यादा ये पसंद आएगा। तो मैं एक नाश्ता को तोड़ के दिखा रही हूँ तो देख सकते हो ऊपर से एकदम Crispy और अंदर से एकदम ये सॉफ्ट है। बहुत ही लाजवाब nasta recipe है। मेरी वीडियो पसंद आई फ्रेंड तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। मेरी वीडियो कैसी लगे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। फिर मिलती हूँ नई मज़ेदार रेसिपी के साथ। Take care, bye bye.